हेलो एवरीवन, आज है तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस। मार्केट लगभग तीन से चार दिन का जो हल्का हल्का डाउनफॉल था उससे उबर के थोड़ी सी रिकवरी किया, थोड़ी सी, बट इस रिकवरी में भी हमें अच्छा खासा रिटर्न मिल चुका है। समथिंग डेढ़ परसेंट के आसपास का रिटर्न है। जो कल स्ट्रेटजी बनाए थे उसमें भी समथिंग डेढ़ पौने दो परसेंट का रिटर्न लगभग हो चुका है। और हम लोग का मेन पर्पस यही रहता है कि अगर मार्केट नीचे गिरे तो आपको ज़्यादा लॉस ना हो, या फिर अगर आप यानी कि अल्टीमेटली delta neutral अपने आप को रखो, मार्केट नीचे गिरे ऊपर जाए उतनी दिक्कत ना जाए, थीटा का इरोजन मिलता जाए और विक्स अगर आपके फेवर में आ जाए तो आपको सोने पे सुहागा, मतलब डबल बेनिफिट मिल जाए। तो कल जो अपन ने स्ट्रेटजी डिस्कस करे थे यूट्यूब में, सत्रह हज़ार छः सौ का एक कॉल बाय, उसके अगेंस्ट सत्रह हज़ार सात सौ के दो कॉल सेल, करंट एक्सपायरी की, आज एक्सपायरी है। दो पॉइंट्स डेबिट में हमने बनाया था जो अभी फिलहाल आपके सामने चल रहा है थर्टी पॉइंट्स का। हम लोग ने जब इसको बुक किया उस वक्त ये something thirty four thirty five points गया था, मतलब अगर आप देखेंगे तो समथिंग पौने दो परसेंट के आसपास कैपिटल पे R O I within one day, one trading session. Alright, इसके अलावा एक और ट्रेड दिया था <coughs> six point seven points debit पे सत्रह हज़ार सात सौ का एक कॉल बाय, सत्रह हज़ार नौ सौ के दो कॉल सेल, इक्कीस अप्रैल एक्सपायरी के, वो भी सात पॉइंट का समथिंग ट्वेंटी फोर पॉइंट से अभी चल रहा है। हम लोगों ने जब उसको बुक किया उस वक्त समथिंग ट्वेंटी एट पॉइंट्स चल रहा था, तो वो भी देखा जाए तो समथिंग वन परसेंट का कैपिटल पे रिटर्न दे दिया। दोनों पोजीशन, दोनों इंटरडे प्लस पोजिशनल ट्रेड थे। इंटरडे में भी दोनों में फायदा हुआ, बट हम लोग उसको होल्ड किए क्योंकि मार्केट का एक रिवर्सल एक्सपेक्टेड था हम लोग को, तो भैया उसने हमें एक तरह से रिवॉर्ड दिया उस चीज़ का। ऑलराइट, ये ट्रेड क्लोज कर चुका हूँ मैं। अब एक नया ट्रेड बनाना है तो डिपेंड करता है, कई बार हम लोग वेट करते हैं कि भाई जब एकदम से ज़्यादा थीटा टूट जाता है, जब ज़्यादा स्ट्रेडल टूट चुका होता है, तो हम लोग वेट करते हैं नई पोजीशन बनाने से पहले। <coughs> अभी ऑलरेडी मार्केट में चार दिन का छुट्टी है कल से, है ना। नेक्स्ट जो हमारा ट्रेडिंग सेशन है मंडे को रहेगा, तो उस हिसाब से अगर हम देखें थीटा इरोजन में अच्छा खासा मिल सकता है। तो एक स्ट्रेटजी जो अच्छी दिख रही है वो है सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का एक कॉल बाय, जिसके अगेंस्ट में हम डेढ़ सौ गैप आगे मतलब अठारह हज़ार के दो कॉल सेल करेंगे इक्कीस अप्रैल एक्सपायरी का, है ना। मैं आपको कर्सर से दिखा देता हूँ। सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का एक कॉल बाय, उसके अगेंस्ट अठारह हज़ार के दो कॉल सेल।
ये करिए। डाउन साइड में साढ़े तीन पॉइंट्स या चार पॉइंट समझ लो, एक लाख के कैपिटल में दो सौ रुपये का मैक्सिमम रिस्क डाउन साइड में। <coughs> ऑलराइट, और अप साइड में वेट करते हैं, दे, देखना पड़ेगा। अगर ड्रामेटिकली बहुत तेज अगर बढ़ गया तो हम इसमें दो सौ तीन सौ का जैसी लॉस होगा हम निकल जाएंगे, और अगर धीरे धीरे मार्केट रुका रहा या धीरे धीरे बढ़ा तो इसमें भी समथिंग हमारा टारगेट रहेगा एक परसेंट के आसपास का, क्योंकि अगला ट्रेडिंग सेशन सीधे मंडे को है। एक परसेंट नहीं तो at least point five point six percent का हम टारगेट इसमें रखेंगे। बाकी होल्डिंग रेंज तो तुरंत डिसाइड होती है। तो ये ट्रेड चाहें तो आप ले सकते हैं। मैं आपको एक बार इसमें ऑप्शन में इसका दिखा देता हूँ कैसे ट्रेड लेना चाहिए ये वाला। हाँ जी, मैंने आपसे कहा आप जो ट्रेड ले सकते हैं फिलहाल में <coughs> वो है सत्रह हजार आठ सौ पचास इक्कीस अप्रैल का एक कॉल बाय, इसके अगेंस्ट अठारह हजार इक्कीस अप्रैल के दो call sell. Delta neutral strategy है ये भी। डेढ़ सौ पॉइंट का आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है, जिसमें से तीन पॉइंट आप डेबिट पे कर रहे हो, मतलब वन फोर्टी सेवन पॉइंट्स, या फिर इसको आप एग्जैक्टली कहें तो बारह हजार पाँच सौ में से दो सौ माइनस करो, बारह हजार तीन सौ का मैक्सिमम प्रॉफिट है, है ना। एक बार देख लेते हैं, होल्डिंग रेंज भी आपकी अच्छी खासी है इसमें, सात हजार, अच्छा डेढ़ सौ गैप, सॉरी सॉरी डेढ़ सौ गैप मतलब सात हजार पाँच सौ का मैक्सिमम प्रॉफिट, उसमें से दो सौ माइनस करो तो सात हजार तीन सौ के आसपास आता है। सात हजार तीन सौ का आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। डेढ़ सौ गैप का आपका वो है अल्टीमेटली दो रेशो के बीच का ट्रेड का गैप है, तो आप उसमें मान के चलिए सत्रह सात सौ पचास, सत्रह आठ सौ पचास में डेढ़ सौ जोड़ो अठारह हजार, अठारह हजार में डेढ़ सौ और जोड़ो अठारह हजार एक सौ पचास, ये आपका क्या होगा, ब्रेक इवन होगा। देखिएगा अठारह हजार एक सौ पचास के आसपास आपका ब्रेक इवन है, ठीक है। देखेंगे तो ये भी आपके delta neutral है, देखिए delta neutral, theta positive और वेगा नेगेटिव स्ट्रेटजी है ये। थोड़ा सा हमें इसको होल्ड इसलिए भी करना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी आपका मतलब जो इसमें हम प्रीमियम पे कम पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, थीटा आपका थोड़ा स्लो डिके होगा, वेगा का थोड़ा इम्पैक्ट ज़्यादा होगा। तो नॉर्मली जैसे जब बड़े डेबिट में हम घुसते हैं तो उसमें आपका थीटा डिके ज़्यादा होता है, वेगा का इम्पैक्ट कम होता है। <coughs> पर फिर भी चूंकि हम थोड़ा पोजिशनल लेके जा रहे हैं, चार दिन का समय है, तो ये ट्रेड लेके बिल्कुल जा सकते हैं। ऑलराइट, तो मेरी तरफ से आज ये ट्रेड है सत्रह हजार आठ सौ पचास का। अगर मार्केट वापस थोड़ा सा नीचे आता है, सत्रह हजार छह सौ से सत्रह पाँच सौ पचास के आसपास आता है, तो इस स्ट्राइक की जगह आप चाहें तो सत्रह हजार आठ सौ का एक कॉल बाय करके सत्रह हजार नौ सौ पचास के दो कॉल सेल कर सकते हैं, अगर मार्केट सत्रह पाँच सौ पचास तक जाता है तो। ऑलराइट, तो उम्मीद करता हूँ कि मतलब मैं जानता हूँ कि मेरे व्यूज़ बहुत कम आते हैं यूट्यूब में, मैं वैसे भी ये एजुकेशन पर्पज़ के लिए फ़िलहाल डाल रहा हूँ। तो जो भी ये वीडियो देखे कोशिश करें कि अगर आप option selling कर रहे हैं तो अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट करके रखिए। कई लोगों के मन में आएगा जो ट्रेड करते हैं कि यार भाई तो रेशियो ट्रेड कर रहे हैं, रेशियो ट्रेड में तो अनलिमिटेड रिस्क हो सकता है अपसाइड में। तो आपको अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो आपको एडजस्टमेंट करते बनना चाहिए। अगर आप ये सोच के काम करोगे कि यार अनलिमिटेड रिस्क है, तो रिस्क तो भाई सब जगह है। इवन अगर आप बटरफ्लाई भी मारते हो, बटरफ्लाई में भी रिस्क है। आपको जिस दिन मरना होगा, मतलब ट्रेड में आपको लॉस लगना होगा, बटरफ्लाई में भी लॉस लग जाएगा, किसी भी ट्रेड में लॉस लग सकता है। आपको बस उसको मैनेज करते आना चाहिए। कोई इवेंट का टाइम है, इवेंट के टाइम पे कोशिश करें कि अगर आप रेशो बना भी रहे हैं तो ऐसा रेशो बनाएं कि बहुत ज़्यादा मूवमेंट आ जाए तो भी आपको ज़्यादा कैपिटल का लॉस ना हो, ठीक है। ट्रेडर, अगर आप ट्रेडर हो तो भाई ट्रेडर का काम ही है सही मौके पे, सही टाइम पे, सही डिसीजन लेकर ट्रेड मारना। चलिए, उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये चीज़ समझ में आई होगी जो मैं आपसे बात करता हूँ। और <coughs> कोशिश करिए अच्छे से वाइस ट्रेड लेने के लिए, वाइस ट्रेड करिए, बढ़िया रहता है। Alright, thank you. इस ट्रेड को आप थोड़ा वॉच करिएगा, ठीक है। Thank you very much.